इसके रिलेटेड मैंने आपके साथ काफी वीडियो शेयर की है तो यह थोड़ा ओवर्वीव है कि कौन-कौन से टॉपिक हमें इस चेप्टर में पढ़ने हैं सबसे पहले हैं, What is Drilling? Classification of drilling and their description Various operations performed in drilling machine Types of drill Types of drill में उसके बाद twitch drill है उसके बार में थुड़ा detail में पढ़ना है Drill Holding Devices Reaming है, Reamers है, Types of Reamers Last topic है Safety Precautions Drilling and Reaming यह कुछ छेसा topic है जो इस चेप्टर में हमें पढ़ने हैं इसी के related हमारे syllabus में questions भी आपके exam में पूछे जाएंगे तो Twitch Drill जो है इसकी वीडियो में आपके साथ शेयर कर चुका हूँ Radial Drilling Machine की वीडियो शेयर कर चुका हूँ Reaming की वीडियो शेयर कर चुका हूँ और कुछ drill Holding Devices की वीडियो भी शेयर कर चुका हूँ अब थोड़ा सा overview लेते हैं कि हमारे इस chapter में आखिर है क्या Drilling basically है क्या Drilling is a process by which we generate hole by rotating edge of cutting tool and we exert a large force on a work piece and we exert a large force on work piece clamped on the table मतलब मुझे लगता है यहां पर हमने drilling देखी है drilling तो हम काफी लोग गर में भी करते ही है drilling गर में भी यूज़ की जाती है छोटी मोटी तो drilling जो है इसकी classification अगर देखी जाए इसकी एक e-book मैंने आपके साथ शेयर भी की है तो वो अगर आप e-book वो ही उनके लिए है जिनके पास book नहीं है basically वो बुख जो है वो आपकी eagle की book की ही एक pedia बनाई है तो classification में सबसे पहले portable drilling machine आती है sensitive drilling machine, upright drilling machine, rail drilling machine, multiple drill, gang drill machine यह 6-7 drilling machine है जो आपको पढ़नी है उसके बाद सबसे वहले थोड़ा साथ चलते है portable drilling machine यह है portable drilling machine portable drilling machine basically है कि एक ऐसी small drilling machine जिसको हम कहीं भी काम कर सकते हैं जिसमें पार की जरूरत भी नहीं है हम ऐसे ही hole कर सकते हैं एक chuck है 3-jaw chuck है यहां पर आगे हम एक drill लगाते हैं और hole कर देते हैं तो यह basically बहुती जहां पर हम असानी से drill को लेके जा सकते हैं that is portable type drilling machine इस पर 2-3 times है आप इसकी डाइग्राम की तरफ थोड़े सा ध्यान से दिये यह है उसके बाद sensitive drilling machine थोड़ा सा overview ले रहे हैं इसके बाद आप अगर कुछ समझ नहीं आएगा तो आप मुझसे पूछ सकते हैं यह sensitive और bench type drilling machine में क्या है देखिए यह एक motor है ठीक है यहां पे हम tool लगाएंगे drill machine लगाएंगे यहां work piece होगा तो यहां पे motor जो है यहां से यहां पे power दे रही है with the help of a V-Welt देखिए यह V-Welt है यहां से motor power देगी V-Welt के जरीए यहां पे motor लगी है यह power देगी और यहां पे आपको tool को spindle को power मिलेगा और यहां पे tool को power मिल जाएगी tool rotate करेगा ठीक है यह motor यहां से यहां power transfer कर रही है तो यहां पे अगर हम tool की वर्टिकल मोशन देखें तो उसके लिए एक लीवर है जिसको हमने लिखा है फीड हैंडल आप देख रहे हैं फीड हैंडल तो यहां से हम spindle को जो ड्रिल चक है उसको वर्टिकल मोशन दे सकते हैं ठीक है यह कॉलॉम है अब देख सकते हैं इसके parts bench, table, drill chuck, spindle, column, motor यह सब इसके parts है ठीक है तो आप इसको अच्छी तरह से देखिए इसकी construction अगर आपको अग्जाम में आएगा इसी diagram बनानी है construction और working अच्छी तरह समझानी है then comes upright drilling machine, upright drilling machine थोड़ी सी अलग है इसमें ज्यादा हम different parts में इसको चला सकते हैं इसमें multiple parts मेरा कहने का मतलब यह है कि different spindle speeds है, ज्यादा spindle speeds है वहाँ पर limited spindle speed थी यहाँ पर ज्यादा spindle speed है यहाँ पर motor जो लगी है, आप देख सकते हैं, हम यहाँ पर table को भी उपर निचे कर सकते हैं उपर निचे, हम work piece को भी उपर निचे कर सकते हैं उसके बाद आप देख सकते हैं, यहाँ पर fast and loose pulley तक लगी हुई है यहाँ पर bevel gears है, यहाँ पर hand wheel है, थोड़ा सा complex system है, foot pedal है, rack pinion arrangement तो वहाँ भी था उसके बाद यह कुछ systems है, जो हम मतलब यह थोड़ा सा complex है, इसमें spindle की speed हम different adjust कर सकते हैं उस radial arm को हम नीचे motion भी देख सकते हैं, मतलब यह जो है, this is column, this is radial arm, और radial arm की हम उपर नीचे भी कर सकते हैं, इसको angle पे ऐसे movement भी कर सकते हैं और यह जो है, यहाँ इसके लिए motor अलग है, इसके लिए motor अलग है, इस motor से हम इस spindle को गुमाएंगे, और tool हम गुमेगा, और इस hand wheel की help से, हम stool को vertical motion उपर नीचे दे सकते हैं, और इसकी 3 motions possible हैं, this is radial drive drilling machine, इसमें एक universal milling machine आती है, जिसमें और एक direction possible हो जाती है, ठीके, यह of drilling machine, इसको आप go through कीजिए, अगर आपको समझ नहीं आती है, आप मुझसे बूच सकते हैं, उसके बाद है various drilling operations that are, that can be performed on drilling, यह हमने, वीडियो मेंने बड़ी अच्छी तरा आपको वीडियो एक बेजी थी, जिसमें काफी अच्छी तरा समझाया गया था, यह drilling है, जो की हमे में पता है, this is spot facing, spot facing में आप देखिए, इसमें ऊपर एक square face बनाया जाता है, the end of hole, कि ताकि easily, जो bolt का head है, वहां पर rest कर सके, this is spot facing, ठीक है, यहां पर bolt का head easily rest कर सके, उसके बाद रीमिंग, रीमिंग जो है, अगर कोई already hole बना हुआ है, उसको मुझे अच्छी surface finish दे नहीं है तो इसके लिए, रीमिंग का use किया जाता है, बोरिंग, बोरिंग मतलब, जहां पर एक hole बना हुआ है, मुझे उस hole को enlarge करना है, तो इसके लिए, बोरिंग टूल, यह किया जाता है, रीमर में एक, रीमर जो टूल होता है, इसमें multiple teeth होते हैं, यह हमने आगे पढ़ना भी है और मैंने आपके साथ वीडियो भी इसके शेयर किया, उसके बाद counter boring और counter sinking जो है, यह different, जो hole के opening है, उसको different shapes निकली जाता है, यहाँ पर हमें flat head, flat head यह counter sunk head, use करना है, तो हम यह वाला tool यूज करेंगे, उसको tapping जो है, internal threads के लिए, हम tapping को use करते हैं, tapping आपने lat machine में देखा हु operation जो हमने perform कर सकते हैं, तो हमने आज देखा, classification of drilling, their description, जितनी मैंने आपको बताई है, portable, upright, then sensitive, radial, उसके बाद एक gang है, तो यह आप सभी go through कीजिए, इसके बारे में अच्छी तरह पढ़िए, अगर को problem आती है, मुझसे पूछिए, drilling मैंने आपको बता दिया है, यह भी आप देखिए, और various operation जो है, यह मैंने वीडियो भी share की है, आज भी थोड़ा सा overview किया है, और twist drill जो है, इसकी वीडियो मैंने आपके साथ share की है, types of drill देखिए, twist drill की वीडियो शेर की है, उसका nomenclature और आपने assignment भी मुझे submit कर दिया, इसकी 5-6 बचों दिया है, उसके बाद drill holding devices अपने places में देखिए, रीमिंग और रीमर्स की वीडियो मैंने आपके साथ share की है, safety precautions जो है, यह हम सबको already पता है, तो इस chapter का, आपको मैं दो दिन दे रहा हूँ, आप इन दो दिन तक इस chapter के बारे में, जो भी confusion हो, कोई भी चीज पूछनी है, आप मुझे message कर सकते है, मेर वो submit करने के बाद इसका एक test लिये जाएगा, thank you students.